Hello friends, welcome my YouTube channel. तो देखिए यहाँ पे हमने सलवार की कटिंग कर ली है, Patiala salwar ki कटिंग। अब यहाँ पे हम आपको स्टिचिंग बताते हैं। तो देखिए जैसे हमने रखा है सिर्फ सेम आपको ऐसे ज्वाइन करना है। पहले दोनों पार्ट को ज्वाइन करना है, फिर सारी कलियाँ को हम साथ में ज्वाइन कर लेंगे। तो चलिए पहले हम सिल के दिखाते हैं। तो पहले हम बेल्ट बनाएंगे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा लगा। तो देखिए ये हमारी कलियां हैं और ये हमारा बेल्ट है। तो पहले हम बेल्ट तैयार कर लेंगे, उसके बाद हम कलियों को ज्वाइन करेंगे, या फिर आप कलियों को ज्वाइन कर लें फिर आप बेल्ट को तैयार कर लें। तो देखिए पहले हम यहाँ पे कलियों को, सारे कलियों को ऐसे देखिए रख के ज्वाइन कर लेंगे। तो आपको यहाँ पे रखना है और हाफ इंच का मार्जिन देते हुए सिलाई लगाते जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं।
आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। हैप्पी होली, बहुत बहुत बधाई हो।
तो यहाँ पे हमने दोनों कलियों, जो हमारी बीच वाली कली है जो हमारी सोलह इंच की है, टू फोल्ड में आठ इंच की आती है, उसको बीच में रखेंगे और साइड साइड की जो कलियाँ हैं उसको हम साइड में रखेंगे। तो एक तरफ से हम नीचे की तरफ से जो ज्वाइन करेंगे और एक तरफ से ऊपर की तरफ से होगा। तो हमें दोनों तरफ का ज्वाइन कर लेना है और दूसरे पार्ट को भी वैसे ही हमें ज्वाइन कर लेना है। तो हम कलियों को पूरा दोनों पार्ट को ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कलियों को कैसे ज्वाइन कर लिया है, यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। और ये हमारा मार्जिन भी आधा आधा इंच का है और दोनों पल्ले को मैंने ऐसे ज्वाइन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं बेल्ट को तैयार करूँगी। तो इसके लिए देखिए हमने यहाँ पे निशान लगाया है, पहले हाफ इंच का, वहाँ यहाँ तक सिलाई लगा के हम फिर उसके बाद तो फोल्ड करके सिलेंगे। तो आपको भी ऐसे ही सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पे जो हमने निशान लगाया है वहाँ तक आपको सिलाई लगाते हुए यहाँ तक आना है और वहाँ तक हमें कप सिलाई को कट करना है, क्योंकि हम वहाँ पे जो नाड़ा डालेंगे, इसलिए देखिए मैंने उसको कट कर लिया है। अब यहाँ पे हम ऐसे इसके ऊपर से हम सिलाई चलाएंगे और वहाँ तक चला के सिलाई को घुमा लेंगे, जिसमें हम नाड़ा डालेंगे वो स्पेस बनाएंगे हम यहाँ पे। तो इसके लिए आपको ऐसे ही सिलाई लगाना है। थोड़ा ब्लैक कपड़ा इसलिए अच्छे से नहीं दिख रहा है, पर आप सेम इसी तरीके से सिलाई करिएगा, बहुत ही आसान तरीके से हो जाएगा। तो ऐसे घुमा के आपको बना लेना है।
अब यहाँ पे हम ऐसे ऊपर की तरफ़ बैठने वाली सिलाई लगाते जाएँगे और उसके बाद हम देखिए ऐसे सिल लेंगे पहले, फिर उसके बाद ऊपर की तरफ़ हम मोड़ेंगे। तो इसके लिए एक बार फोल्ड करेंगे हाफ़ इंच, फिर इसके बाद जहाँ तक हमने निशान लगाया वहाँ तक फोल्ड कर लेंगे। तो सेम इसी तरीके से पूरा फोल्ड करके हम सिलाई लगा लेंगे और बेल्ट को पूरा तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने जो निशान लगाया है हमें उतना ही फोल्ड करना है यहाँ पे इतना। उसके बाद हम नीचे का कलियाँ ज्वाइंट हो गई है तब प्लेट डालेंगे। अब यहाँ पे हमने जॉइंट ऐसे ही फोल्ड करते हुए पूरा सिलाई लगाते जाना है। यहाँ पे बिल्कुल भी आपको कुछ नहीं करना। आप चाहें तो प्रेस कर लें। प्रेस करने के बाद सिलाई बहुत ही अच्छी लग जाती है। वैसे भी हमारा कॉटन का कपड़ा है तो इसमें बहुत ही अच्छे से सिलाई लग रही है। अगर आपका कोई और कपड़ा तो आप पहले ऐसे फोल्ड करके इसको प्रेस कर लें, उसके बाद आप सिलते जाएँ। तो कोई भी कपड़ा प्रेस करके सिलते जाएँगे तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। और देखिए हम इसको बेल्ट को ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे तक सिलाई लगा लिया है। तो हमने यहाँ पे बेल्ट को तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे जो हमारी कलियाँ का आसन होता है उसको ज्वाइन करेंगे। उसके लिए यहाँ पे हमने एक एक इंच के थोड़ा सा कम मार्जिन लिया है, तो आप भी उतना ही ले लीजिए या फिर एक इंच ले सकते हैं। तो मैंने इस साइड लगा लिया है, अब दूसरी साइड भी लगा लेंगे। तो दोनों तरफ से मैंने आसन को जोड़ लिया है। अब यहाँ पे आपको प्लेट डालते हुए फिर बेल्ट में ऐड ऐड करना है। तो इसके लिए आप का जैसे प्लेट बिठाना हो तो उस पर भी बहुत सारी वीडियो हमने बनाई है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ तक हमारा एक कली था और यहाँ से यहाँ तक दूसरी कली थी, तो बहुत ही चौड़ी होगी ये सलवार। तो हमारी आगे और पीछे दोनों प्लेट पड़ेंगे, तो इसलिए हम बीच से शुरू करेंगे और पीछे ले जाकर फिर वहीं पे बीच पे लाएँगे, ख़त्म कर देंगे। तो हमारे चारों तरफ ऐसे प्लेट बढ़ते जाएँगे ऐसे। तो आपके साइज़ के अनुसार आपके पास जितना कपड़ा हो तो उस हिसाब से पड़ेगा। तो मेरा इस कपड़े में मैंने सारी तरफ आगे और पीछे टोटल प्लेट्स पड़े हैं। तो पहले हम बेल्ट को ऐसे फोल्ड कर लेंगे और जो हमारा आसन होगा आगे की तरफ वो और पीछे की तरफ दोनों तरफ हम बीचों बीच निशान लगा लेंगे और उसके बाद हम ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। फोर फोल्ड करने के बाद हमें साइड साइड में छोटे छोटे कट दे देने हैं ताकि हमारा पता चलता रहे कि हाँ कहाँ तक लगा है। तो यहाँ पे देखिए हम प्लेट वाले मतलब कलियाँ वाले कपड़े को ऊपर रखा है, क्योंकि हमें इसमें प्लेट डालने हैं और बेल्ट को नीचे रखा है। तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि यहाँ पे प्लेट ऐसे नहीं डालने हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको यहाँ पे अंदर की तरफ़ रहना चाहिए, आगे की तरफ़। तो यहाँ पे प्लेट आपको ऐसे ही डालने हैं जैसे कि मैं बता रही हूँ। तो देखिए ऐसे अंदर की तरफ़ करते जाइए और प्लेट को ऐसे डालते जाइए। तो आपको सारे प्लेट्स को ऐसे डालने हैं पीछे तक। जैसे कि हम इधर पीछे के बाद आएँगे तो हमें प्लेट को अपोजिट कर देना है, यानी कि उस साइड घुमा देना है, इसी साइड से नहीं डालना है। तो देखिए यहाँ पे इतना हम निशान पे सिलाई लगाते हुए बनाते जाएँगे। तो यहाँ पे आपको सारे प्लेट्स को जहाँ तक हमारा पीछे का आएगा वहाँ तक हमें ऐसे ही डालते जाना है। तो आप चाहें तो यहाँ पे कंघी की मदद से भी प्लेट डाल सकते हैं और सारे प्लेट्स आपके बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हमने जो निशान लगाया है यहाँ तक हमारा आगे का पूरा हो जाएगा। तो ये जो हमारा आसन होगा यहाँ तक हमें इस पर मिलाना होगा और फिर उसके बाद हम इसके अपोजिट डालेंगे। तो आपको यहाँ ऐसे जितना प्लेट आएगा उतना दूर में उतना हमें बना लेना होगा, उसके आगे हमें नहीं ले जाना है इस पल्ले को। फिर वहाँ से हम दूसरे पल्ले का स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए हमें जितना प्लेट डालना है इसमें डाल लेंगे। अब यहाँ पे सिलाई को रोकेंगे। अब यहाँ से आपको हम बताएँगे आपको कैसे डालना है। अब इधर से आप डालेंगे प्लेट तो यहाँ पे थोड़ा अलग पड़ेगा।
ये हमारा इतना ही बचा है।
तो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ तक डाल लिया है। अब यहाँ पे आपको तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, जो हमारी प्लेट होगी यहाँ पे इसके ऊपर की तरफ़ करके हम डालेंगे ऐसे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ तक हमारी थी तो वहाँ पे हम ऐसे डाल रहे थे। अब यहाँ पे आपको ऐसे डालना है।
परी आजा प्यार कर दो।
अब उसके अपोजिट डालने के बाद सारे प्लेट्स हमारे कंप्लीट हो गए। अब यहाँ से हम ऊपर की तरफ़ बैठने वाली सिलाई लगाएँगे और आप देख सकते हैं सारे प्लेट्स हमारे बराबर हैं, कितने अच्छे बैठे हैं।
तो देखिए यहाँ पे हमारा ये प्लेट आगे भी बैठा है और यहाँ पे हमारा यहाँ पे पीछे के साइड भी प्लेट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे।
यहाँ पे छोटा बड़ा नहीं हुआ है।
बापूजी आ गए।
तो यहाँ पे आपको बैठने वाली सिलाई लगानी है ऊपर की तरफ़ ताकि हमारी सलवार की जो सिलाई है बैठ जाएगी।
इस पे हम बैठने वाली सिलाई लगाएँगे। पापा जी आ गए। रहने दो अभी हाथ में रहने दे दूर रह।
तो प्लेट डालते हुए आपको ये ध्यान रखना है, मैं बता रही हूँ कि मतलब जैसे कि हमने प्लेट को एक तरफ से अपोजिट डालना है तो आपको सेम वैसे ही करना है।
ए परी ए बेटी। ऐसे हम बातें हमें पूरा अच्छे से सिलाई लगाएँगे।
अब यहाँ पे हम चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। तो देखिए हमारा सलवार कुछ ऐसे दिख रहा है। अब इसमें हमें सिर्फ मोड़ी बनानी है और ये फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे आपको मोड़ी बनाने के लिए आप जितना चौड़ाई चाहते हैं उतना चौड़ाई बकरम ले लीजिए। उसके बाद आपको इसमें फोल्ड करके सिलाई लगाते जाना है। आप चाहें तो अलग से पट्टी लगा के भी कर सकते हैं या फिर अलग से मोड़ी भी लगा सकते हैं। तो ये हमारी बॉर्डर वाली कपड़े थी तो इसलिए मैंने सिर्फ एक ही बार फोल्ड किया है। ये हमारी पक्की होती है। तो यहाँ पे अब इसको बुकरम में ऐसे लगा लेंगे।
तो मोहरी में आप चाहें तो सीधी सिलाई लगा सकते हैं, नहीं तो आप अच्छे से डिज़ाइन डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे मैं सीधे सिलाई लगाऊँगी दो और बीच में बस थोड़ा सा घुमाते हुए डिज़ाइन बनाऊँगी, ज़्यादा डिज़ाइन नहीं बनाऊँगी। तो आप वैसे ही बना लें या फिर सादा सादा सिलाई लगा दें। तो यहाँ पे मैंने दो सिलाई साइड साइड से लगा लिया है। यहाँ पे देखिए एक सिलाई लगा लिया है और एक सिलाई लगा रही हूँ। और उसके बाद हम थोड़ा सा एक घुमाते हुए हम लहरिया वाला डिज़ाइन बनाएँगे। तो यहाँ पे हम आपको ऐसे बना के दिखाते हैं। तो यहाँ पे आपको ऐसे हल्का हल्का घुमाते जाना है और फिर एक बार और घुमाते जाना है, तो फिर हमारा थोड़ा सा डिज़ाइन बन जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। तो हमने यहाँ पे मोहरी बना ली है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो देखिए ये मोहरी कैसी बनी है और एक बार और हम ऐसे सिलाई लगा लेंगे तो मोहरी एकदम अच्छी हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे बकरम लगाने की ज़रूरत पड़ती है, इससे हमारी मोहरी जो है कड़क होती है और अच्छी दिखती है। बिना बकरम के मोहरी अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ पे हमने मोहरी को तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे जो हमारी मोहरी की होगी। तो आप छः इंच सात इंच अपने अकॉर्डिंग अनुसार मार्जिन लेके मोहरी बना सकते हैं। मैंने कटिंग करते हुए बताया था। तो यहाँ पे हम छः इंच पे निशान लगाएंगे। तो छः इंच की मोहरी हमें रखनी है, तो हम छः इंच को ऐसे सिलाई तिरछे में ले जाना है, आपको सीधे सीधे सिलाई नहीं लगानी है। जैसे हमारा कपड़ा है वैसे गुलाई में हमें सिलाई लगाते जाना है। तो सेम ऐसे ही हम सिलाई लगाते जाएंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे सिलाई लगाना स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे तो फिर उसके बाद हमारा सलवार कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे डबल सिलाई लगा लेंगे। डबल सिलाई लगाने से क्या होता है, सलवार हमारा पक्का हो जाता है और ये खुलने का डर नहीं होता है। इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा डबल सिलाई लगाएं, खासकर जब अपना बना रहे हैं तो ज़रूर लगाएं और किसी का और का भी बना रहे हैं तब भी लगाएं, क्योंकि इससे सिलाई अच्छी होती है तो कस्टमर भी बनते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको ऐसे फिटिंग करना है और जो हमारा आसन होता है वहाँ पे दोनों आसन को पहले मिलाना होता है, ऐसा नहीं है कि आगे पीछे हो जाए। तो इसलिए हमारे सारे पार्ट्स को ध्यान में रखते हुए सिलाई करनी होती है, ऐसा नहीं कि हम जैसे चाहें वैसे सिल दें। तो आपको यहाँ पे ऐसे ही एक इंच या डेढ़ इंच आप जितना चाहें लूजिंग रखते हुए मार्जिन का उतना आप यहाँ पे सिलाई लगाते जाएं।
तो यहाँ पे हमने आसन पे आना है तो उसके बाद दोनों आसन को हमें बराबर करना है, उसके बाद हमें सिलाई लगानी है और सिलाई लगा के हमें पूरे अच्छे से कंप्लीट कर लेना है।
तो यहाँ पे सिलाई लगा के हमने पूरा सलवार को कंप्लीट कर लीजिए है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ कैसा लगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। हैप्पी होली।